दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है मिलाप गुप्ता और आप मुझे देख रहे हैं आपके अपने favourite YouTube channel English with Milap पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे angrezi me sawal और जवाब कैसे करें। भाई कोई आपसे सवाल पूछ ले तो आप उसको रिप्लाई कैसे करोगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भाई हम किसी से कुछ बोलना चाहते हैं, हम उसे जानते नहीं, बस स्टॉप पे खड़े हुए हैं या फिर रेलवे स्टेशन पे खड़े हैं, कुछ पूछना है उससे। कई बार हमें wh family words का यूज करना पड़ता है। ये wh family words कौन से होते हैं ये मैं अभी इस वीडियो में बताने वाला हूं, और जब तक आपको ये नहीं आएंगे तो आप कुछ पूछ नहीं पाओगे। तो कितनी बड़ी बात है कि हम किसी से कुछ पूछ ही नहीं सकते। भाई पूरी इंडिया, पूरा वर्ल्ड ये चल किससे रहा है? ये पूछ पूछ के ही तो चल रहा है। मैंने कहीं से पूछा, सीखा, इधर मैंने आपको पढ़ा दिया, आप किसी से, कोई आपसे पूछेगा आप उसको पढ़ा दोगे। तो पूछने से ही तो पूरी जिंदगी चल रही है, तो बिना पूछे तो कुछ आता भी नहीं है, तो पूछना तो आना चाहिए। और पूछने के लिए ही हमारे पास कुछ वर्ड्स होते हैं english के अंदर, english लैंग्वेज के अंदर, उन्हें बोलते हैं wh family words, क्योंकि ये वर्ड्स ज्यादातर ज्यादातर डब्ल्यू एच से ही शुरू होते हैं। तो यहां पर मैं आप लोगों के लिए सिर्फ पांच कमाल के wh family words लेकर आया हूं, मैं विद एग्जाम्पल, और ये भी बताऊंगा कि इतना आसान उनको पढ़ना बोलना है, है बहुत आसान है, आप ये समझ लो। वीडियो भी शुरू करेंगे, देखते हैं। ये ना आज एक एक्सपेरिमेंट भी है इस वीडियो के अंदर। मैं सिर्फ पांच wh family words आप लोगों के लिए इसलिए लेकर आया हूं, मैं ये देखना चाहता हूं कि जो मैं आपको पढ़ाऊंगा और जिस तरीके से मैंने मेहनत करके ये पीपीटी आप लोगों के लिए बनाई है, क्या ये वास्तव में आप इससे सीख पा रहे हो, आपको कुछ बेनिफिट हो रहा है? अगर सच में आपको बेनिफिट हो तो बस एक बार आप कमेंट में ये लिख देना कि सर बिल्कुल ऐसी ही पीपीटीज बनाओ, wh family words सारे याद हो जाएंगे, हमें हमें समझ में आ रहे हैं। तो मैं लड़ी ले आऊंगा, पूरी वीडियोस की लड़ी ले आऊंगा और सारी wh family words आपको सिखा दूंगा, क्योंकि ट्रिक्स जो है मेरे यहां पर है। बस मुझे ये देखना है कि क्या ये वीडियो में कोई कमी तो नहीं है, तो हो तो आप बताना, राइट। सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं यहां पर wh family words की। तो सबसे पहले हमारे पास जो wh family word है जो मुझे आपको सिखाना है आज, वो टॉपिक हमारे पास है why। ये हमारी wh family word है आज का why। इसे क्या पढ़ते हैं, कैसे बोलेंगे, देखो ध्यान से, यहां पे लिखा हुआ है हिंदी, इसे पढ़ेंगे why। इसमें आधा व और हा होता है why, ठीक है ना। तो इसे why बोल सकते हैं, why नहीं बोल सकते, बाय भी नहीं बोल सकते, इसे बोलते हैं why, ठीक है। वाह, वाह का साउंड होता है why। तो इसका जो मीनिंग होता है, यानी कि यहां पे तो लिखी है हिंदी, कैसे आप इसे वर्ड को बोलोगे, किसी के सामने आप बोलना चाहते हो तो आप बोलोगे why, और आपको पता होना चाहिए कि इसकी स्पेलिंग होती है डब्ल्यू एच वाई। ये वर्ड्स ना अगर आपने याद कर लिए तो आपको तीन फायदे हो रहे हैं। पहला, english का वर्ड याद हो रहा है, वो भी सवाल वाला। दूसरा, इसका प्रोनाउंसिएशन पता चल रहा है कि इसे why बोलते हैं, वो मैं बता रहा हूं। तीसरा फायदा ये कि इसकी हिंदी क्या है वो भी आपको पता चल रही है। समझ रहे हो बात को, ध्यान से सुनना।
अब यहां पर मैंने हर एक सेंटेंस को जो english में लिखा है ना, जितनी भी english लिखी है उसकी हिंदी भी नीचे लिख दी है कि उसे आप पढ़ोगे कैसे, क्योंकि कई ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो वीडियो को देखते हैं वो english देखकर उसका हिंदी में मीनिंग देख लेते हैं, लेकिन वो ये नहीं समझ पाते कि इस english के english के सेंटेंस को कैसे पढ़ें। english का सेंटेंस सामने है उसे ही नहीं पढ़ पा रहे वो, तो वो grammar क्या खाक सीखेंगे, वो आगे कैसे बढ़ेंगे। तो मैं यहाँ लेके आया हूँ आप लोगों के लिए, ठीक है। अब देखो ध्यान से, अगर आपको ये समझ में आए, आपको लगे कि हाँ सर इस तरह का अगर पीपीटी होगा, इस तरह का वीडियो आपका होगा, तो हम हर एक वीडियो से आपके सीख जाएंगे, बहुत अच्छा सीख जाएंगे, तो आप मुझे जरूर कमेंट करके बताइएगा। मैं सारा wh family word है ना एक ही वीडियो में ले आऊंगा आप लोगों के लिए, चाहे वो वीडियो दो घंटे की हो, आप सब सीख जाओगे, ठीक है। तो why ऐसे बोलेंगे और ये इसका मतलब होता है क्यों। अब यहां पर बात क्या आती है कि आपसे अगर कोई why में सवाल करे या आप किसी से why में सवाल करो, तो अब भैया आपको बोलना क्या है। तो सबसे पहले आपको बताता हूं कि इसके सवाल बनता कैसे है। यहां पर एग्जाम्पल है, मैं यहां पर आपको एक एग्जाम्पल से बता रहा हूं। यहां पे लिखा हुआ है why are you a student. अब इसको आप पढ़ें कैसे, तो यहां पर इसके नीचे हिंदी लिखी है, देखो ध्यान से आप यहां पर देखेंगे ना, ये लिखा है why, फिर are you, ये रहा यू, अ, इसको ए नहीं पढ़ना है, मैंने हर वीडियो में आपको बताया, ए फॉर एप्पल बंद करो पढ़ना। अगर ए लिखा हो और आपका english का सेंटेंस हो उससे अ पढ़ो, सिर्फ अ, ठीक है। Why are you a student, यही लिखा है ऊपर, ये पढ़ लिया तो समझ लो ये बोल दिया, ठीक है। इसका मतलब आपने पता क्या बोला, आप एक स्टूडेंट क्यों हैं, आ गया ना क्यों, ये क्यों ही तो है why जो मैं आपको बता रहा हूं। अब ये तो था सवाल जो आपको करना आ गया, why are you a student. अब स्टूडेंट को हटा दो, सामने वाले से कुछ और पूछ लो, why are you a friend, आप एक दोस्त क्यों हो। Why are you a thief, आप एक चोर क्यों हैं। कुछ भी लगा सकते हो, ठीक है। ये आ गया। अब इसका आंसर यहां पर लिखा है, लेकिन इसे मत देखो, अब पहले यहां आ जाओ। याद रखो why में जब भी कोई आपसे सवाल करे, अगर उसमें क्रिया ना हो, मतलब क्यों चल रहे हो, क्यों दौड़ रहे हो, क्यों भाग रहे हो, ऐसा ना हो, जो आप हो उसके बारे में पूछ ले। जैसे मैं, कोई मेरे से कोई बोले आपका नाम मिलाप क्यों है, तो ये बड़ा अजीब सा सवाल होगा। तो ऐसे सवाल जिसका आप जवाब देना ना चाहो, why वाला, उसका आंसर आप दो टेबल ऑफ मेरी मर्जी से। किससे? मैं यहां लिख देता हूं, टेबल ऑफ, टेबल ऑफ मेरी मर्जी। ये आपको ना पूरे यूट्यूब में कहीं नहीं मिलेगा, ये मैं आपको आज बता रहा हूं। पूरे यूट्यूब खोज लो, आपको कहीं मिलेगा नहीं ये कॉन्सेप्ट। ये सिर्फ हम स्पेशल आप लोगों के लिए लेकर आए हैं। टेबल ऑफ मेरी मर्जी होता क्या है, देखो ध्यान से। अगर आपको किसी ने पूछा why are you are student, आप एक स्टूडेंट क्यों हो, यही वाला सवाल, आप ये बोलना चाहते हो ये क्या बात हुई, मेरी मर्जी। तो जब आप किसी के बात का रिप्लाई नहीं देना चाहते तब आप उसको ये बोलते हो हट मेरी मर्जी, ऐसे करते हो कंधा उचका के, मेरी मर्जी, मैं नहीं बता रहा, मेरी मर्जी। तो ये जो मेरी मर्जी बोलना होता है why की जगह पर, इसको english में कैसे बोलते हैं ये आपको अगर आ गया तो इसका जवाब देना आ गया। यहां पे लिखा है मेरी मर्जी, मेरी मर्जी की english सुनो क्या होती है। देखो इट, यहां पे लिखा है it is up to, इसको तो रट्टा मारो अभी सारे के सारे जो वीडियो देख रहे हैं। इट इज अप टू, बस इतना बोलना सीख जाओ, बोल दिया। अब जब आपको बोलना हो मेरी मर्जी तो यहां पे लगा दो me, it is up to me, ये लिखा हुआ, इसका मतलब हो गया मेरी मर्जी। अच्छा, अगर आपको बोलना है तेरी मर्जी, तो तेरी मर्जी के लिए आपको बोलना है it is up to you. यहां पे हिंदी लिखी है देखो, it is up to you, ऐसे बोलोगे आप, it is up to you, तेरी मर्जी। अच्छा, उसकी मर्जी, ना मेरी मर्जी ना तेरी मर्जी, कोई तीसरा बंदा सामने खड़ा है, हमें बोलना है अबे यार इसकी मर्जी, ये करेगा जो करेगा इसकी मर्जी। तो अगर आपको बोलना है इसकी मर्जी, तब आप देखो लड़का है या लड़की, अगर लड़का है, अगर लड़का है तो यहां पे हिम लगेगा। और ये मैंने अभी इससे प्रीवियस वीडियो जो वीडियो जो डाली थी उसमें पहले टेबल बनाई थी ना, वो टेबल पूरी अगर आपको याद होगी तो आपको पता होगा मैं क्या बता रहा हूं आपको, ध्यान रखना, ठीक है। तो उसकी मर्जी के लिए it is up to him, it is up to him. लड़की की कोई मर्जी है तो इट इज अप टू पूरा सेम रहेगा यहाँ पे हर। इट इज अप टू तो कॉमन है, बस ये चेंज हो रहे हैं, इनकी हिंदी भी लिखी है। अगर आपको बोलना है हमारी मर्जी, हमारी मर्जी, हम तो नहीं बता रहे भाई, हमारी मर्जी, हमारी मर्जी, तो हमारी के लिए आपको लगाना है यहां पर अस, तो it is up to us हो गया। ऐसे ही ज्यादा लोगों, ज्यादा लोग खड़े दूर, हमें बोला उनकी मर्जी यार, वो हमारी मदद करे ना करे, वो उनसे पूछ लो भाई, उनकी मर्जी, उनकी मर्जी, तो आपको उनकी के लिए बोलना है it is up to them, ये होता है उनकी मर्जी, यहां पे लिखा है ना it is up to them, ऐसे पढ़ लो इसको, पढ़ लो इसको आराम से, ठीक है। अच्छा, कई बार हम बोलते हैं भगवान की मर्जी, क्या बोलते हैं, ये गॉड जो है english में लिख दिया, ये है भगवान की मर्जी, हमें बोलना हो, कहते हैं ना भाई जैसी भगवान की मर्जी, इसकी english क्या होती है भगवान की मर्जी, इट इज अप टू, ये पढ़ो इट इज अप टू, और फिर यहां पे लिख दो गॉड, क्योंकि गॉड माने ही तो भगवान होता है, है ना, हमारे अल्लाह जो होते हैं, खुदा जो होता है, ये गॉड ही तो है, God, it is up to God. तो आपको पता चला, ये समझ में आया, ये समझ में आ गया। आप देखो यहां पर आंसर कैसे देना है। इसने बोला why are you a student, आप एक स्टूडेंट क्यों हो, तो आपने बोला भाई मैं एक स्टूडेंट हूं क्योंकि मेरी मर्जी, बस इतना बोलना है। हमें english बोलना सीखना है, अभी ये नहीं देखना कि इसका ऐसे क्यों बोलेंगे, क्यों पूछेगा। आहा, उसने जब ऊटपटांग सवाल पूछा है कि तू स्टूडेंट क्यों है, तो हम भी ऊटपटांग जवाब दे देंगे भाई मैं स्टूडेंट हूं क्योंकि मेरी मर्जी, हम क्यों आंसर दें। तो बस आपको english बोलनी आनी चाहिए, वो बोल रहा है तुम भी बोलो, ठीक है। अब देखो मैं एक स्टूडेंट हूं, इसकी english होगी आई एम अ स्टूडेंट, यहां लिखा है देखो आई एम अ स्टूडेंट, यहां तक आ गया। उसके बाद ना हम बोलते हैं क्योंकि, मेरे प्यारे बच्चों क्योंकि की english होती है बिकॉज, क्या होती है बिकॉज, याद रखना, आप याद कर लो, ये भूलना मत, B E C A U S E because, ये लिखा देखो बिकॉज, इसको ऐसे पढ़ते हैं बिकॉज। कुछ लोग इसे बिकॉज भी बोलते हुए मिलेंगे तुम्हें दुनिया में, बिकॉज वो भी सही है, बट एक मेरे जो एक्सेंट है वो बिकॉज है, neutral of the word because, ठीक है।
Because it is up to, यहां तक तो आ गए ना, इट इज अप टू, यहां पर देखो मैंने सिखाया था इट इज अप टू, ये तो पढ़ ही लोगे, है ना, इट इज अप टू। और उसके बाद ना ये जो भाई मैं हूं तो मेरी मर्जी ना, मुझसे पूछ रहा है तो मेरी मर्जी, अगर मैं आपसे पूछूंगा, अगर मैंने Why बोला तब आप बोलोगे मेरी मर्जी, और आपने अगर मुझे Why बोल दिया तो मैं बोलूंगा मेरी मर्जी। तो जो बोलेगा वो मेरी मर्जी बोलेगा, ठीक है ना। अगर मुझे आपके बारे में बोलना है किसी चीज में, मैं बोलूंगा भाई उसकी मर्जी, और अगर मैं आपको बोलूं तो मैं बोलूंगा भाई तेरी मर्जी है, देख ले, तू मेरी मदद करेगा, तू मेरी वीडियो देखेगा नहीं देखेगा, तेरी मर्जी भाई, देखना देख ले, नहीं देखना मत देख, सीखना है तो सीख ले, देखना है तो देख ले, तेरी मर्जी, मेरी मर्जी, उसकी मर्जी, भगवान की मर्जी, इसके लिए ये आपको जरूरी है। ये तो घुम-, घुमाना पड़ेगा ना आपको किसकी मर्जी है, ठीक है। यहां पर आपने देखा I am a student because it is up to, और यहां पर मी लगा हुआ है क्योंकि यहां पे ना आई है, मैं हूं तो मेरी मर्जी, अगर यहाँ पे तू होता तो तेरी मर्जी, अगर यहाँ पर हम होता तो हमारी मर्जी, अगर यहाँ पर वह होता तो उसकी मर्जी, अगर यहाँ पे लड़की वाला वह होता या सीता लिखा होता तो सीता की मर्जी होता। तो इट इज अप टू सीता भी लिख सकते हो आप, ऐसा भी बोल सकते हो इट इज अप टू हर नहीं, हर ना बोलो नाम के साथ ही, it is up to Seema, Seema की मर्जी, सीमा से पूछो भाई, इट इज अप टू सीमा। तो इट इज अप टू और उसके बाद जो बोल दिया उसकी मर्जी। ये है Why का आंसर जो आज आपने सीखा। इस वीडियो को दो तीन बार देखना ताकि आपको हिंदी भी आ जाए कि क्या हिंदी मीनिंग होता है और इनको पढ़ना भी आ जाए। बार बार देखना और मुझे जरूर कमेंट करके बताना कि सर इस तरह की वीडियो बहुत आसानी से समझ में आ रही है, तो मैं सारी वीडियोस ऐसी लेके आऊंगा, मैं english की english भी लाऊंगा और उसकी हिंदी भी लिखी हुई लाऊंगा, ठीक है। अब देखो यहां पर हमारा दूसरा टॉपिक है Who. अब Who के बारे में ध्यान से समझेंगे, इसको हम पढ़ते कैसे हैं, इसे पढ़ेंगे Who, हा पे आपने देखा हा पे लगी हुई है बड़ू की मात्रा, ये हो गया Who. इसका हिंदी में मीनिंग होता है कौन। इसका मतलब क्या होता है कौन। आप किसी से कहो या कोई आपसे कहे, Who बोला तो समझ लो कौन। अब Who के केस में करना क्या होता है ध्यान से देखना, इसमें हमेशा हमें नेम ऑफ पर्सन बताना होता है। लिखा है ना देखो नेम ऑफ पर्सन, या आप इसे पढ़ लोगे नेम ऑफ पर्सन। हिंदी क्या है, व्यक्ति का नाम। जब भी Who की बात हुई समझ लो किसी बंदे का नाम बोलना है आपको, चाहे वो आपका हो, आपके पिताजी का हो, भाई का हो, दोस्त का हो, मेरा हो, तेरा हो, किसी का भी हो, नाम ही आएगा, याद रखना Who के केस में। एग्जाम्पल मान लो कहा who are you, who are you का मतलब हुआ, देखो यहां लिखा है ना Who आर यू, ऐसे पढ़ो इसको, Who आर यू, आप कौन हैं। अगर किसी ने पूछा है Who आर यू, आप कौन हैं, तो आप मान लीजिए मेरे से पूछ रहा है कोई, कह रहा है Who आर यू, आप कौन है, तो मैं क्या बोलूंगा, मैं बोलूंगा मैं मिलाप हूं। तो अब मेरे को बोलना है आई एम मिलाप, तो मैं बोलूंगा आई एम मिलाप। इसी तरह से आप बोल सकते हो जो आपका नाम है, आप बोलोगे आई एम और जो आपका नाम है वो बोल दो। आप रचना हो, आई एम रचना।
आप हिना हो बोलो I am Hina, आप दीपक हो बोलो I am दीपक, आप मुनेश हो बोलो I am Munesh, या फिर आप सैफी हो बोलो I am Saifi. इस तरह से आप यहां पर ऐसे बोल सकते हो। बस आपको व्यक्ति का नाम ही बताना है। अब देखो यहां पर मान लीजिए कोई लड़का खड़ा है, मैंने बोला वो कौन है, वो कौन है, मैं क्या बोलूंगा who is, अगर लड़का है तो ही, अगर लड़की खड़ी है तो मैं यहां पर क्या कर दूंगा शी। और ये मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो में जिसमें मैंने बोला था ये साठ वर्ड्स, ये साठ शब्द अंग्रेजी का महल है, महल की जो नींव है, है ना, अंग्रेजी का जो महल है, इन साठ शब्दों से बनाया। वो वीडियो बनाया था ना, उस वीडियो में मैंने ये सब बता रखा है आपको, I you we they he she it. तो ये सीरीज है ना, छोड़ना मत। तो यहां पर who is he, वह कौन है, लिखा है ना who is he. अगर शी बोलना है तो who is she, ऐसे पढ़ेंगे इसको, ठीक है। यहां पर देखो हिंदी है वह कौन है। अब आंसर क्या लिखा है, मान लो कोई लड़का खड़ा है तो मैं बोलूंगा वह रवि है, तो बोलना है he is Ravi, he is Ravi. इस तरह से आप इसे पढ़ सकते हो, he is Ravi. ये होता है तरीका who में सवाल पूछने का। मैंने आपको फिर बताया है, सिर्फ दो ही एग्जाम्पल लेके आया हूं। ये देखना चाहता हूं कि आपके कमेंट क्या आने वाले हैं। क्या ये वीडियो वास्तव में आपको समझ में आ रहा है? Who को कैसे बोलेंगे, इसकी हिंदी क्या है, आंसर में क्या बोलना है, ये क्या लिखा हुआ है, इनके आंसर मैं कैसे दे पा रहा हूं, इसको english को हिंदी में कैसे पढ़ रहे हो। अगर आपको लगता है कि ऐसे भी अगर मैं आपको वीडियो दूं तो आप बहुत अच्छे से सीख सकते हो, तो ध्यान रखना कमेंट में अगर आपने लिख दिया सर ओके वीडियो है, ऐसी ही वीडियो डाल दो सारी wh family की, तो लड़ियां लग जाएंगी, ध्यान रखना। एक भी wh family word नहीं छूटेगा जो आपको ना आता हो, सब सीख जाओगे आप, ठीक है। क्लियर हो गया यहाँ पर। तो ये हमने who सीख लिया। अब देखो who के बाद क्या है हमारा नेक्स्ट, अब है what. What के केस में क्या करना है अब ध्यान से देखना। What के केस में देखो इसे पढ़ते हैं W H A T, what, वह आधा हा, वह, what, what, ठीक है, what नहीं, आप इसे what मत पढ़ना, what, ये आधा व और हा भी है, what, what, इस तरह से साउंड आता है what का, ठीक है। क्लियर हो गई बात। चलो अब देखो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब होता है क्या। और एक बात याद रखना, अगर किसी सेंटेंस में क्या सबसे पहले दे रखा हो, जैसे क्या तुम राम हो, क्या वह मेरा घर है, क्या आप मेरे दोस्त हो, तो क्या सबसे पहले लगा हुआ है, ये what नहीं होता, ध्यान रखना। What की पहचान है अगर किसी शब्द, अगर किसी सेंटेंस के अंदर, वाक्य के अंदर क्या अंदर दे रखा हो, अंदर कहीं, ठीक है, जैसे आपका नाम क्या है, है ना, तुम क्या हो, तुम्हारा भाई क्या है, तुम्हारे पापा क्या है, ये क्या अंदर है, तब इसका मतलब what होता है, ध्यान रखना, ठीक है।
और इसमें हम बताते हैं प्रोफेशन। कैसे पढ़ेंगे इस वर्ड को? प्रोफेशन। इसका मतलब होता है पेशा। अब आप कहोगे सर पेशा प्रोफेशन होता क्या है? ये जो अंग्रेज लोग हैं, जैसे हम लोग english बोलते हैं तो प्रोफेशन हम उसे बोलते हैं जैसे जिससे हम पैसा कमाते हैं। जैसे आपके पापा जॉब करने जाते हैं तो जिस जॉब को वो कर रहे हैं, जैसे कंप्यूटर ऑपरेटर हैं तो वो पेशा है उनका। मेरा काम क्या है, मैं अपना घर पालन पोषण कर रहा हूँ, मैं अपनी ब्रेड एंड बटर जो अर्न करता हूँ, अपनी रोजी रोटी जो कमाता हूँ, रोजी रोटी को english में बोलते हैं ब्रेड एंड बटर। तो जो मैं अपनी ब्रेड एंड बटर अर्न करता हूँ वो किसे करता हूँ, आपको पढ़ा के यूट्यूब से पैसा आता है, कुछ बच्चों को ट्यूशन्स वगैरह हम पढ़ाते हैं, इस तरह से हमारे पास जो है मेरी रोजी रोटी आती है। तो ये मेरा टीचिंग क्या है, टीचिंग एक प्रोफेशन है, मैं टीचर हूँ, तो टीचर मेरा एक क्या है, प्रोफेशन हो गया टीचिंग कराना। इसी तरह से जैसे एक कोई कोई लॉयर होता है, वकील होता है पेशे में, है ना, L A W Y R lawyer, वकील हो सकता है कोई। और टीचर प्रोफेशन है, जैसे अभी मैंने बताया टीचर, यहाँ पे लिखा एग्जाम्पल। चिकित्सक भी होता है, डॉक्टर भी एक पेशा है, डॉक्टर होना भी तो पेशा है, इससे पैसा ही तो कमाया जा सकता है। तो जब आप पढ़ लिख के कुछ कर लेते हो और आप किसी पोस्ट पे लग जाते हो, आप कुछ कमाने लग जाते हो, तो वो जिस प्रोफेशन से आप कमाते हो उसको बोलते हैं प्रोफेशन, उसे बोलते हैं पेशा आपका क्या है, ठीक है। आप कोई कन्फेक्शनर भी हो सकता है, कन्फेक्शनर बोलते हैं हलवाई को। तो इस तरह से आप यहाँ पर What के केस में क्या बताना है, सिर्फ और सिर्फ पेशा। लोग सोचते हैं what is your name, तो नाम बता, मेरा नाम मिलाप है, तो सिर्फ एक What वाला ये सवाल है, नेम बोला हुआ है, नेम, इसीलिए वहां पे नाम बताया जाता है, वरना who के केस में नाम बताना है, What के केस में नाम नहीं बताना है, सिर्फ पेशा बताना है। अब देखो कैसे सवाल है, What are you, कैसे पढ़ेंगे, What are you मतलब हुआ आप क्या हो, What मतलब क्या, यू मतलब उस टेबल में बताया हुआ है मैंने प्रीवियस वीडियो में, यू मतलब आप या तुम, और आर मतलब हैं या हो, ये सब मैंने उस वीडियो में बताया हुआ है, ठीक है, हो गया ना What are you. अब इसका आंसर क्या है, मैं क्या बोलूंगा, मैं कौन हूं, जो मैं हूं वही तो बोलूंगा। तो मैं बोलूंगा मैं अध्यापक हूं, अध्यापक, तो मैं बोलूंगा I am a teacher. और इसको कैसे बोलेंगे, I am a teacher, ऐसे बोलेंगे। अब इसे देखो, What is he, वह कौन है, तो who is he, अभी बताया था who is he, वह कौन है। लेकिन अगर बोलना है वह क्या है, तो हम बोलेंगे What, who हट जाएगा, What आ जाएगा। What is he, वह क्या है, What is he, वह क्या है, ठीक है। अब देखो यहां पे क्या लिखा है, वह चिकित्सक है, डॉक्टर को बोलते हैं, वह चिकित्सक है, तो हम बोलेंगे ही इज अ डॉक्टर। देखो ये लिखा he is a doctor, he is a doctor. इस तरह से आप What को सीख सकते हैं। ये सिर्फ कॉन्सेप्ट मैं आप लोगों के लिए ना सिर्फ एक्सपेरिमेंट कर रहा हूं, क्या आप ऐसे समझ पा रहे हो मेरी वीडियो को? क्योंकि सच में बहुत ज्यादा टफ है। जिस वीडियो को मुझे डालने में सिर्फ एक से डेढ़ घंटा लगता था यूट्यूब चैनल पे, आप लोगों के लिए इसी वीडियो को डालने में मुझे अब आठ आठ घंटे लग रहे हैं, क्योंकि मुझे इसकी हिंदी भी लिखनी पड़ रही है ऐसे वाली, फिर इसकी हिंदी में मीनिंग भी लिखना पड़ रहा है, इसमें बहुत दिमाग और टाइम लग रहा है मेरा। लेकिन मैं ऐसा कर सकता हूं आप लोगों के लिए, बस आप कमेंट करके बताइए कि सर ऐसा ही समझ में आ रहा है, ठीक है। अब देखो आगे, अब यहां पर हमारे पास है नेक्स्ट टॉपिक how. ये भी english का ही वर्ड है और इसे wh family word ही बोलते हैं, how. How का मतलब पढ़ेंगे कैसे, how, देखो ये लिखा how, और इसका हिंदी में मीनिंग होता है कैसे, कैसे। और ऐसे सेंटेंस में अगर how आता है, जब किसी सेंटेंस में how बोलता है कोई, how, वो क्या पर कर रहा है पता है, वो ये जानना चाहता है कि कंडीशन कैसी है। कंडीशन ऐसे बोलते हैं, कंडीशन देखो, कंडीशन मतलब हालात कैसे हैं, हालात कैसे होते हैं। देखो हालात अच्छे भी हो सकते हैं तो गुड बोलते हैं, हालात बुरे हों तो हम बैड भी बोल सकते हैं। हालात जरूरी थोड़े अच्छे ही हों, बुरे भी तो हो सकते हैं, बैड गुड। गुड कैसे पढ़ते हैं, गुड, देखो गुड, बैड, ब बापे डबल ए की मात्रा और डा बैड, ठीक है। अच्छा नाइस वर्ड भी होता है एक, नाइस क्या होता है, नाइस, नाइस ये वर्ड भी होता है। और अच्छा, अच्छा, बुरा ये होता है। और भी वर्ड्स होते हैं बहुत सारे, मैं लाऊंगा आप लोगों के लिए, लेकिन पहले देखिए वीडियो समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा। अब यहां पे देखिए how का मतलब कैसे, आर मतलब हो, यू मतलब तुम, तुम कैसे हो, यहां लिखा है आप कैसे हो, तुम कैसे हो, पढ़ेंगे कैसे, how are you, इसका मतलब हो गया आप कैसे हो। अच्छा बोलना है, अब सामने वाला बोलेगा ना, आप तो पूछ लिया, आपने पूछा भाई how are you, कैसे हो, वो बोलेगा मैं अच्छा हूं, है ना, मैं अच्छा हूं, तो बोलेगा I am good. कैसे बोलेगा, I am good, हो गया I am good. How is he, वह कैसा है, वह कैसा है, कैसा है, तो हालात बताने हैं। How is he, वह कैसा है, वह कैसा है, यहां पे लिखा हुआ है, ठीक है। अब यहां पर देखिए, अब मान लो अच्छा बुरा नहीं बताना, ये बताना अरे यार वो तो बीमार है। अब देखो ना, अरे वह बीमार है, वह बीमार है, बीमार तो हम बोले he is ill, इल लिखा है ना, इल, इसे पढ़ते हैं I double L, ill, he is ill, ill माने बीमार होता है, he is ill. क्या बताया, हालात बताया आपने। तो how के केस में हालात वाले शब्द आते हैं, याद रखो ये चीज, ठीक है। अब देखो हमारा अगला टॉपिक ये है which. अब which को देखो कैसे पढ़ेंगे, ध्यान से देखना। सबसे पहले इसे बोलना सीखो। इस english के वर्ड को हम पढ़ते हैं which, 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 ठीक है। मतलब होता है कौन सा, कौन सा। चार पांच गाड़ियां खड़ी हैं, मैंने कहा भाई तेरी गाड़ी कौन सी है, आप कहोगे वो वाली, तो आपने उस पांच में से एक चॉइस करके बता दिया, इसलिए इसमें पसंद बताई जाती है। चॉइस मतलब चॉइस, इसे ऐसे बोलेंगे चॉइस, चॉइस, पसंद, चॉइस माने पसंद।
आपका पसंदीदा रंग कौन सा है? तो आप बताओगे ना सोच के दस बीस रंगों में से आ, लाल, तो ये पसंद बता रहे हो आप। जब मैं ये सवाल पूछूँगा कौन सा, तो मैं बोलूँगा Which, और जब Which कोई बोलता है तो समझ लो अब बारी है चॉइस मारने की। आप चॉइस मारोगे, आप चॉइस करोगे, आप पसंद करोगे आप, इसीलिए Which इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। जैसे which is your favourite colour, इसका मतलब है, देखो ये लिखा ना which is your favourite, देखो कितना बड़ा वर्ड है लेकिन कैसे पढ़ रहे हैं, देखो फेवरेट, ये याद हो जाएगा अब आपको फेवरेट, फिर कलर, इसका मतलब हो गया आपका पसंदीदा रंग कौन सा है, ये बोल दिया आपने। अगर आपने इसको बोल दिया which is your favourite colour, आपका पसंदीदा रंग कौन सा है, ठीक है। अब बंदा आंसर दे रहा है, कह रहा है मेरा पसंदीदा रंग लाल है। उसने लाल, काला, पीला, नीला, हरा कुछ नहीं बोला, उसने बोला मेरा पसंदीदा रंग लाल है। आ गई चॉइस, उसने चॉइस डाल दी। अब पूरी दुनिया में आप इस सवाल को लेके घूमो, रजिस्टर लेके नोट करो, हाँ भाई which is your favourite colour, बोले my favourite colour is blue, okay which is your favourite colour, my favourite colour is red, and yours orange. अलग अलग आपको कलर्स बताएँगे, नाम बताएँगे वो। चॉइस, पसंद, जिसकी जो पसंद है वो बताएगा। तो Which के केस में choice. My favourite colour is red, ये इसको english में बोला गया है, my favourite colour is red, हो गया। अब देखो यहां पर which is his car, भाई मेरी कार तो ये खड़ी, तेरी कहां खड़ी है, तेरी कौन सी वाली है? तो हम बोलते हैं जैसे उसकी कार कौन सी है, कहते हैं ना ये देखिए छह सात पेन है मेरे हाथ में, तेरा कौन सा है, इसकी english क्या होगी, तेरा कौन सा है, तब Which का ही यूज होगा क्योंकि वो पांच छह में से बताएगा, ये वाला चॉइस करेगा, चॉइस, ठीक है। ऐसे ही अब हम पूछ रहे हैं कि which is his car, his car मतलब उसकी कार, लड़के की कार। अगर लड़की होता तो हम क्या लिखते, हर कार, है ना। Which is his car, which is his car, Hindi उसकी कार कौन सी है। आठ दस कारें खड़ी हैं, मैंने यार उसकी कार कौन सी है इनमें से, इनमें से उसकी कार कौन सी है, मैं वो काली वाली उसकी है। तो यहां पर which is his car, अब देखो उसकी कार लाल है, ये कार भी लाल ही पसंद है। देखो his car, उसकी कार, इज मतलब है, his car is, उसकी कार है, क्या है, लाल। His car is red, red ही तो होता है ना लाल, his car is red. इस तरह से आपने यहां पर Which को भी सीखा। ये सिर्फ आपको एग्जाम्पल दिए इन वीडियो में कि आप कितना समझ पा रहे हो। कमेंट करके जरूर बता देना कि सर बहुत अच्छा समझ में आ रहा है, ऐसे ही बना दो, पूरी grammar ही बना डालूंगा आप लोगों के लिए, ऐसी टेंशन मत लो, पूरी टीम बैठा के बनवा दूंगा। तो दोस्तों यहां पर मैंने आपको एक एक्सपेरिमेंट किया है और आपको पांच wh family words पढ़ाए हैं, समझाए हैं। बस जल्दी से वीडियो देख लिया है, अब जल्दी से कमेंट करके बताइए कि आपको क्या ये पढ़ाने का तरीका सही लगा जिसमें english का वर्ड भी है, उसको कैसे पढ़ेंगे, वो उसकी प्रोनाउंसिएशन भी हिंदी में लिखी है और हिंदी में मीनिंग भी है और आंसर भी बता रखा है कि ऐसे आंसर दिया जाता है। साथ में यहां भी पढ़ना बहुत आसान है, english भी और हिंदी भी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक देना, कमेंट करके बताना ऐसी और वीडियोस अगर चाहिए तो। मैं मिलाप गुप्ता मिलूंगा आपसे नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Till then good bye.